नमस्कार नहीं welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ यहाँ पर आप देख पाएंगे ये है हमारा प्यारा भारत और ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में आपको मिलेगी दुनिया की सबसे प्राचीन नगरी Varanasi, जिसको आप बनारस भी कह सकते हैं, kashi भी कह सकते हैं, तीनों इसी के नाम है। और हालांकि आप हिस्टोरिकल फैक्ट्स पे जाओ, बिल्कुल हिस्टोरियंस की अगर हम बात माने, एकेडमिक तरीके से हम देखें तो हिंदुइज्म दुनिया का सबसे प्राचीन रिलीजन है और कहा जाता है कि kashi दुनिया की सबसे ओल्डेस्ट सिटी है। हालांकि कुछ हिस्टोरियंस ये भी कहते हैं कि इसराइल की सिटी जेरिको, वो लोग कहते हैं कि वो है दुनिया की सबसे प्राचीन सिटी, तो इसको लेकर थोड़ा डिस्प्यूट है। मगर हिस्टोरिकली आप अगर देखें तो कई ग्रेट थिंकर्स, राइटर्स, फिलोसोफर्स जो भी kashi में आए हैं, जिन्होंने यहाँ पर पैर रखा है, खुद देखा है kashi को, उनके मुंह से ऐसी बातें निकली है। फॉर एग्जाम्पल ये एक बहुत ही फेमस कोट है बाय मार्क ट्वेन, इन्होंने ये कहा था, Kashi is older than history. अब इससे ज़्यादा बड़ी बात आप क्या कह सकते हैं कि आप Varanasi को देखो तो लगता है कि ये जगह इतिहास से भी पुरानी है। हालांकि हिस्टोरिकली कहा जाता है कि Varanasi 5000 साल पुरानी नगरी है, मगर कई हिस्टोरियंस जो इंडिया बेस्ड हैं वो कहते हैं कि नहीं, इसकी जो हिस्ट्री है उससे भी ज़्यादा पुरानी आपको मिलेगी। आगे मार्क ट्वेन ने कहा था कि Varanasi is older than tradition, even older than legend and looks twice as old as all of them put together. और रिसेंटली PM Modi ने जब Kashi Vishwanath Corridor का पहला फेज, अभी बस फेज वन इनॉग्रेट हुआ है, फेज टू का काम अभी चल रहा है, इसके इनॉग्रेशन के दौरान स्पीच दिया, उन्होंने भी ऐसी ही बात बोली। मैं चाहता हूं इनकी जो ये स्पीच है ये आप सुने।
साथियों, kashi के बारे में मैं जितना बोलता हूं उतना डूबता जाता हूं, उतना ही भावुक हो जाता हूं। kashi शब्दों का विषय नहीं है, kashi संवेदनाओं की सृष्टि है। kashi वो है जहां जागृति ही जीवन है। kashi वो है जहां मृत्यु भी मंगल है। kashi वो है जहां सत्य ही संस्कार है। kashi वो है जहां प्रेम ही परंपरा है।
तो अभी आपने स्पीच में जो वीडियो देखी है, ये वीडियो है Kashi Vishwanath Corridor की। मोदी जी यहाँ पर खड़े होकर यहाँ पर स्पीच दे रहे थे और पीछे यहाँ पर आप देख पाएंगे ये है हिस्टोरिकल Kashi Vishwanath mandir और आगे यहाँ पर आप देख पाएंगे गंगा जी बह रही हैं और जो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको घाट मिलेंगे, इनकी प्रॉपर तरीके से अब कनेक्टिविटी कर दी गई है Kashi Vishwanath mandir से। यही है Kashi Vishwanath Corridor. अगर आप यहाँ पर सोच रहे हैं कि वेल ठीक है, इसको बनाना ज़रा मुश्किल तो नहीं होगा। देखिए ये पूरा प्रोसेस बहुत ही मुश्किल था क्योंकि पहले ऐसा एक दृश्य हुआ करता था यहाँ पर। बेसिकली क्या था कि Kashi Vishwanath मंदिर के यहाँ पे आसपास बहुत सारे घर थे और आपको अगर घाट से मंदिर तक पहुँचना है तो बहुत ही मुश्किल रास्ता होता था। बहुत से टूरिस्ट ना सिर्फ इंडिया के वेरियस रीजन से, इंडिया के बाहर से भी आते थे, उनको भी काफ़ी कठिनाई होती थी यहाँ पर नेविगेट करने में क्योंकि एक प्रॉपर कॉरिडोर यहाँ पर था नहीं। और ये अपने आप में काफ़ी सैड बात थी क्योंकि दुनिया भर से, पूरे हिंदुस्तान से, साउथ नॉर्थ ईस्ट वेस्ट हर जगह से श्रद्धालु यहाँ पर आते हैं, मंदिर के दर्शन करते हैं, यहाँ पर पूजा करते हैं। तो अब जब ये कॉरिडोर बन चुका है, प्रॉपरली श्रद्धालु यहाँ से घाट से लेकर मंदिर पहुंच सकते हैं, तो यहाँ पर जो डिवोटीज हैं उनकी कैपेसिटी भी काफी हद तक बढ़ गई है। PM Modi ने कहा है कि अब पचास हजार से लेकर सेवेंटी फाइव थाउजेंड डिवोटीज आ सकते हैं और प्रेयर कर सकते हैं इस टेम्पल में। पहले इस टेम्पल का जो प्रेमाइस था वो सिर्फ तीन हजार स्क्वायर फीट हुआ करता था, आज के समय ये है पाँच लाख स्क्वायर फीट। और अभी तो बस फेज़ वन कंप्लीट हुआ है इस कॉरिडोर का, और ये फेज़ वन को ही कंप्लीट करने में करीब साढ़े तीन सौ करोड़ से भी ऊपर का अमाउंट खर्च हुआ है क्योंकि आसपास जो बहुत सारे घर थे, यहाँ पे Varanasi डेवलपमेंट अथॉरिटी को वो लैंड परचेज करना पड़ा, करीब चौदह सौ लोगों को रीलोकेट करना पड़ा, उनको कहीं और हमने घर दिए, कई शॉपकीपर्स को रीलोकेट करना पड़ा। यहाँ पर जो ऑल टुगेदर ये कॉरिडोर बनाया जा रहा था तो कई मंदिर मिले, उनको ब्यूटीफाई किया गया है, उनको भी पार्ट बनाया गया है इस कॉरिडोर का। तो ये बहुत ही एक कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट था। दो हज़ार उन्नीस में ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ और अब दो हज़ार इक्कीस में इसका फेज वन कंप्लीट हो चुका है। और फेज वन कंप्लीट होते ही आप देख सकते हैं डिफरेंस ऑल टुगेदर kashi का जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये मंदिर है, एक्चुअली ना सिर्फ kashi का, हिंदुस्तान का जो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मंदिर है, इसके आसपास की जो सराउंडिंग है ये कंप्लीटली चेंज होती हुई आपको दिख रही होगी। और इस पूरे प्रोजेक्ट की वजह से ओवरऑल kashi में जो टूरिज्म है, बताया जा रहा है कि इसमें 2.5% का इजाफा देखने को मिलेगा, जो ओवरऑल kashi की इकोनॉमी के लिए बहुत ही अच्छा साइन है। उसके अलावा PM Modi ने यह भी कहा है कि Kashi Vishwanath Corridor अपने आप पे इंस्पायर करता है पूरे हिंदुस्तान को। मैं चाहता हूं ये जो इनकी लाइंस हैं इनकी स्पीच की, ये आप सुने।
साथियों, हमारी इस Varanasi ने युगों को जिया है, इतिहास को बनते बिगड़ते देखा है। कितने ही कालखंड आए गए, कितनी ही सल्तनतें उठी और मिट्टी में मिल गई, फिर भी बनारस बना हुआ है। बनारस अपना रस बिखेर रहा है। बाबा का ये धाम शाश्वत ही नहीं रहा है, इसके सौंदर्य ने भी हमेशा संसार को आश्चर्यचकित और आकर्षित किया है। आतताइयों ने इस नगरी पर आक्रमण किए, इसे ध्वस्त करने के प्रयास किए। Aurangzeb के अत्याचार, उसके आतंक का इतिहास साक्षी है, जिसने सभ्यता को तलवार के बल पर बदलने की कोशिश की, जिसने संस्कृति को कट्टरता से कुचलने की कोशिश की, लेकिन इस देश की मिट्टी बाकी दुनिया से कुछ अलग है। यहां अगर Aurangzeb आता है तो Shivaji भी उठ खड़े होते हैं। अगर, अगर कोई सालार मसूद इधर बढ़ता है तो राजा सुहेलदेव जैसे वीर योद्धा उसे हमारी एकता की ताकत का एहसास करा देते हैं। और अंग्रेजों के दौर में भी वॉरेन हेस्टिंग का क्या हाल kashi के लोगों ने किया था। ये तो kashi के लोग समय समय पर बोलते रहते हैं और kashi की जुबान पे निकलता है, घोड़े पर हौदा और घोड़े पर हौदा और हाथी पर जिन जान लेकर भागल वारेन हेस्टिंग। साथियों, आज समय का चक्र देखिए, आतंक के वो पर्याय इतिहास के काले पन्नों तक सिमट कर रह गए हैं और मेरी kashi, मेरी kashi आगे बढ़ रही है, अपने गौरव को फिर से नई भव्यता दे रही है।
और बिल्कुल देखिए, Varanasi को आज के समय आप अगर देखें तो अपने आप में एक इंस्पिरेशन है ये सिटी। Aurangzeb ने कई बार इस सिटी पे अटैक किया, कई बार इन्वेडर्स ने Kashi Vishwanath मंदिर को तोड़ा, नए स्ट्रक्चर्स वहाँ पे बनाए, बहुत अत्याचार हुआ यहाँ के लोगों पर, मगर तब भी kashi आज भी खड़ी है और kashi आगे बढ़ रही है। और PM Modi ने बाद में इसी सेंटिमेंट को इक्वेट किया है न्यू इंडिया से कि जो नया इंडिया है वो अपनी पुरानी कल्चरल वैल्यूज़ को लेकर प्राउड फील करता है, मगर साथ ही साथ हमें अब भविष्य की तरफ भी देखना है। जिस तरीके से kashi ने भी एक बहुत ख़राब टाइम देखा, आज के समय, आज के समय सब कुछ चेंज हो चुका है, वापस kashi राइज कर रही है, वैसे ही इंडिया भी अपनी पुरानी जो खोई हुई ग्लोरी है, जो सोने की चिड़िया हमको कहते थे, उस ग्लोरी को हम रीगेन करेंगे। और उसके लिए PM Modi ने यह कहा है कि देश को तीन एस्पेक्ट्स पर फोकस करने की आवश्यकता है। एक तो क्लीनलीनेस, आप सब मानेंगे भारत में अगर हम सब मिलकर साफ सफाई रखें तो ओवरऑल ईज ऑफ लिविंग भी काफी इंप्रूव होगी, टूरिज्म में भी आप इंक्रीज देखेंगे और इंडिया की इमेज भी ओवरऑल इंप्रूव होगी। उसके अलावा इन्होंने कहा है क्रिएशन और इनोवेशन। देखो भारत को आज के समय इनोवेशन ही आगे बढ़ाएगी, हमें इनोवेट करना होगा, नई कंपनीज बनानी होंगी, नए प्रोडक्ट्स बनाने होंगे जो दुनिया भर में हम एक्सपोर्ट कर पाएं, क्योंकि दुनिया में आज के समय बहुत कंपटीशन है। हर जगह आप देख रहे हो क्रिएशन हो रही है, इनोवेशन हो रही है, और Varanasi एक्चुअली हमारे युवकों को इंस्पायर कर सकती है टू क्रिएट एंड इनोवेट। और अभी तो देखिए इस कॉरिडोर में और भी आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। टोटल 800 करोड़ रुपए का ये कॉरिडोर है और जिस तरीके से काशी कई हजारों सालों से पूरे हिंदुस्तान को इंस्पायर करता आया है, इन द फ्यूचर भी कई हजारों सालों तक इंस्पायर करता आएगा। और प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पर एक और एग्जाम्पल ये भी सेट किया है कि जिन वर्कर्स ने इस कॉरिडोर की कंस्ट्रक्शन करी थी, बहुत से वर्कर्स हैं, उनको इस तरीके से सम्मानित किया PM Modi ने। अलग से यहाँ पे आप देख पाओगे इनको हाईलाइट किया गया है क्योंकि इन्हीं की मेहनत से ये कॉरिडोर बन पाया। और यहाँ पे आप देख पाएंगे बाद में PM Modi ने इनके साथ लंच भी किया। तो ये स्टेप्स भी मैं कहूँगा काफ़ी अच्छे हैं। हमारे देश में लेबर की मैं मानता हूँ कि उतनी रिस्पेक्ट हम करते नहीं है जितने बाहर के देशों में होती है। तो ये जो इमेजेस हैं ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एक मैसेज सेंड करेगी to the rest of India के लेबर को भी हमें रिस्पेक्ट देनी चाहिए। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप अगर यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं लाइफ में एक बार प्रॉपरली, तो कमेंट सेक्शन में जाओ, पिन कमेंट में आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का यूनिक कॉम्बो पैकेज, जिसके अंदर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं ना सिंगल परचेज। ये सारे कोर्सेज अलग अलग परचेज करोगे ऑन Unacademy डॉट कॉम तो आपको यहाँ पर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करने होंगे, so you can save money over here. उसके अलावा एडिशनल सेविंग यहाँ पे आपकी होगी अगर आप यूज़ करते हैं प्रोमो कोड PD10। तो अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, अभी आपके पास टाइम है, दो तीन साल का टाइम है, आराम से आप कुछ समय रुक कर एक प्रॉपर अटेम्प्ट देना चाहते हैं यूपीएससी का, तो 24 महीने 36 महीने का जो कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं purchase. Simply use the code PD10 and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.